साथ्यों आजादी के 75 वर्षों में हमारा भारत कहीं से कहीं पहुंच सकता था और यह मैं बहुत जिम्मेवारी से कह रहा हूँ कहीं से कहीं पहुंच सकता था हम भारतियों के सामर्थ में कभी कोई कमी नहीं रही है लेकिन सामान्य भारतिय के इस सामर्थ के साथ हमेशां ब्रश्टाचारी और परिवारवादी पार्टियों ने अन्याय किया आज देश के लोग दोहजार चोबिस चुनाओं में फिर एक बार हमारी सरकार वापस लाने का मन बना चुके हैं निर्णाई ले चुके हैं ऐसे मैं भारत की बदहाली के जिम्मेदार कुछ लोग अपनी दुकान खोल कर बैड़ गए हैं इन्हें देखकर मुझे एक कविता की कुछ पंक्तिया याद आती है एक कभी महाशय ने अवधी में लिखा था यह अवधी भाषा में लिखी गई कविता है गाईत कुछ है हाल कुछ है लेबिल कुछ है माल कुछ है 24 के लिए 26 होने वाले राजनितिक दलों पर यह बड़ा फिट बैठता है गाईत कुछ है हाल कुछ है लेबिल कुछ है और माल कुछ है यानि गाना कोई और गाया जा रहा है जबकि सच्चाई कुछ और है नेबल, लेबल किसी और का लगाया गया है जबकि प्रोडक कुछ और ही है इनकी दुकान की यही सच्चाई है इनकी दुकान पर दो चीजों की गारंटी मिलती है एक तो ये अपनी दुकान पर जाती बाद का जहर बेचते है और दूसरा ये लोग अवसिबीत प्रष्टाचार करते है आज कल ये लोग बेंगलूरू में जुटे है एक जमाने में एक गाना भव मशूर था मुझे तो पुरा याद नहीं है लेकिन मुझे याद आ रहा है एक चहरे पर कई चहरे लगा लेते हैं लोग एक चहरे पर कई चहरे लगा लेते हैं लोग आप देखिए ये लोग कितने चहरे लगा कर बैठे हैं जब ये लोग कैमेरे के सामने एक फ्रेम में आ जाते हैं तो पहला विचार देश के सामने क्या आता है पहला विचार देश के लोगों के मन में यही आता है पूरा फ्रेम देख करके देशवासी यही बोल उठता है लाखों करोणों रुपिये का प्रष्टाचार इसलिए देश की जनता कह रही है कि यह तो कटर प्रष्टाचारी सम्मेलन हो रहा है कटर प्रष्टाचारी सम्मेलन हो रहा है यह लोग गां कुछ और रहे हैं हाल कुछ और है इन्होंने लेबल कुछ और लगाया हुआ है माल कुछ और है इनका प्रोड़क्ट है 20 लाग करोड रुपिये के गोटाले की गारंटी 20 लाग करोड रुपिये के गोटाले की गारंटी साथियों इस बैठक की एक और खास बात है अगर कोई करोडों के गोटाले में जमानत पर है तो उसे बहुत सम्मान की नजर से देखा जाता है अगर पूरा का पूरा परिवार ही जमानत पर है तो उसकी और ज़्यादा खातिरदारी होती है अगर किसी दल का कोई वर्तमान मंत्री प्रश्टाचार के मामले में जेल जाता है तो उसे एक्स्ट्रा नंबर देकर स्पेशल इन्वाइटी बुला कर बुलाये जाता है अगर कोई किसी समाज का अपबान करता है अदालत से सजा पाता है तो उसकी बड़ी आवा भगत होती है अगर कोई अदालत से करोडों के गोटाले में दोसी पाया गया है तो इस बैठक में शामिल होने की उसकी क्वालिफिकेशन और बढ़ जाती है बलकि ये लोग तो उससे मारदर्शन मांगते है ब्रश्टाचार को लेकर इनमें बड़ी आत्मियता है बड़ा प्रेम है इसलिए 20 लाख करोड रुप्ये के ब्रश्टाचार की गारंटी देने वाली लोग बड़े प्रेम से बड़ी आत्मियता से आपस में मिल रहे हैं